अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक का नाम है effector, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। Effector बच्चे एक ऐसा structure है जो रिस्पॉन्स करता है on the behalf of nerve impulse, जो कि आती है, कमिंग होती है motor neuron से। Motor neuron से आने वाली नर्व इंपल्स के लिहाज से जो रिस्पॉन्स होगा ना structure का, हम उस structure को कहेंगे they are called effector है। आपको पता है जो लेके जाता है रिसेप्टर से सीएनएस की तरफ मैसेज, उसको कहते हैं sensory neuron. Sensory neuron से आगे जब चला जाता है मैसेज सेंट्रल nervous system की तरफ, तो सेंट्रल nervous system से लेके जाने वाला effector की तरफ, उसका नाम क्या है, motor neuron. तो जो effector neuron है, जब motor neuron मैसेज लेकर आएगा, जब ये रिस्पॉन्स देगा, तो रिस्पॉन्स देने वाली चीज़ को हम एक ही नाम देते हैं, they are called effector है। जैसे मिसाल के तौर पर glands, glands का रिस्पॉन्स क्या है, सिक्रीशन ऑफ हार्मोन है, तो glands क्या होंगे, effector होंगे। मसल क्या कहता है, शो कंट्रैक्शन, तो मसल भी क्या कहलाएगा, effector कहलाएगा। अब हमारे पास एक टॉपिक है reflex arc और reflex action क्या है। मेरे बच्चों अक्सर आपने देखा होगा कि आपको ना फॉर एग्जांपल आगे से गाड़ी आती है और एकदम आप पीछे हट जाते हैं, और पीछे हटने के बाद आप कहते हैं शुक्र अल्लाह पाक का, अल्लाह ने जान को बचा लिया। अब उस दौरान जब आपका एक्सीडेंट होने वाला था, उस दफ़ा आपको बेटा ब्रेन ने काम नहीं किया, ब्रेन इतनी जल्दी से रिस्पॉन्स नहीं देता। उस वक्त spinal cord ने फ़ौरन आपको पीछे किया और आपकी जान को बचाया। तो अल्लाह की ज़ात ने आपकी बॉडी के अंदर एक ऐसा nervous system रखा हुआ है जो हैरी अप मतलब कि एक्सीडेंटल या इमरजेंसी में जो आपको रिस्पॉन्स देता है वो spinal cord है। मिसाल के तौर पर फॉर एग्जांपल आपके हाथ में कोई गर्म चीज़ लगती है, आप फ़ौरन हाथ को पीछे कर लेते हैं और आपकी आवाज़ निकलती है, आह की आवाज़ भी निकल आती है। ये फ़ौरन पीछे कर लेना, ये जो जवाब है ना, रिस्पॉन्स है, ये spinal cord ने दिया है। ऐसा तो नहीं होता कि आपने तवे के ऊपर हाथ रखा और आपने सोचे हाँ गर्म तो है ना, कुछ भी नहीं हो रहा, देखा फिर बाद में पता ओह ये तो हाथ जल गया, ऐसा तो नहीं होता। आप फ़ौरन क्विक रिस्पॉन्स देते हैं, उसको कहते हैं they are called spinal cord है। ठीक हो गया। अब reflex arc क्या है, उस इमरजेंसी के दौरान जो मैसेज जिस रास्ते से जाता है spinal cord की तरफ, उस रास्ते को कहते हैं reflex arc है। मतलब pathway of passage of nerve impulse during reflex action. तो reflex action के दौरान वो जो रास्ता है जहाँ पे नर्व इंपल्स गुजर के जाती है, उस पाथवे को कहते हैं they are called reflex reflex arc है। जब वो रास्ते से जाकर चले गया, फिर आपने जो रिस्पॉन्स दिया, आपने हाथ को पीछे कर लिया या एक्सीडेंट से बच गए, वो जो आपका रिस्पॉन्स है they are called reflex action है। मतलब इनवॉलंटरी जो रिस्पॉन्स दिया पेन के लिहाज से, पेन एंड हीट के लिहाज से, जो भी आप कह सकते हैं एक्सीडेंट के लिहाज से, जो इनवॉलंटरी रिस्पॉन्स था, हम उसको नाम दे सकते हैं they are called reflex action है। ये देखिए, समझे ज़रा, ये आपका हैंड है और ये spinal cord है। ये एक फॉर एग्जांपल कोई भी आप कह सकते हैं आग का एक शोला है, आप कह सकते हैं कि चूल्हे की आग है या मोमबत्ती है, कोई भी है, ठीक है। आपका हाथ फ़ौरन मैंने ऊपर लगाया तो फ़ौरन आपने हाथ को पीछे कर लिया।
सबसे पहले इसको पकड़ने वाले आपको पता है रिसेप्टर है, रिसेप्टर से मैसेज आगे गया, sensory नर्व्स या sensory neuron आगे लेकर गया spinal cord की तरफ। फिर मैसेज यहाँ से वापस आया जो कि motor neuron वापस लेकर आया। ये जो रास्ता है जहाँ से आ रहा है और जा रहा है, इसको कहते हैं reflex arc है, ठीक हो गया। फिर आपने हाथ को फ़ौरन पीछे कर लिया, ये इसको कहते हैं they are reflex action है। तो इस पूरे काम के अंदर जो चार एलिमेंट्स होते हैं वो इन्वॉल्व होते हैं। तो चार एनिमल्स के ऊपर मुश्तमिल होता है ये पूरा का पूरा जो इनवॉलंटरी रिस्पॉन्स है, जिसको नाम देते हैं they are called reflex action है। काफ़ी किताबों में पाँच भी लिखा हुआ है, काफ़ी किताबों में चार भी लिखा हुआ है। तो आपने चार के ऊपर टिक करना है जब आपको पेपर में ये एम सी क्यूज़ आता है। उसकी वजह यह है क्योंकि हमारे एक बुक के अंदर लिखा हुआ है कि चार एलिमेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, ठीक हो गया। तो ये तो टॉपिक आसान सा जो कि आप एज it is he paper में लिखें, इंशाल्लाह आपके नंबर नहीं कटेंगे। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।